हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम कक्षा छः विषय samajik vigyan की कार्यपत्रक 18 करेंगे। दिनांक है इसकी 8 सितंबर 2021 और इसका उप विषय है ग्लोब तथा अक्षांश। तो आइए शुरू करते हैं आज की कार्यपत्रक। पिछली वर्कशीट में आप पढ़ चुके हैं कि हमारी पृथ्वी गोलाकार नहीं है। यह उत्तर एवं दक्षिणी ध्रुव पर थोड़ी चपटी तथा मध्य में थोड़ी उभरी हुई है। तो हमने पिछली कार्यपत्रिका में क्या पढ़ा था कि जो हमारी worksheet है वो एकदम कैसी नहीं है, गोल नहीं है। ये कैसी है? यह उत्तर व दक्षिणी ध्रुव से थोड़ी चपटी है। देखो ध्रुव हमने पढ़े थे, ये ध्रुव होते हैं, ये वाला ध्रुव और ये वाला ध्रुव, है ना, दो ध्रुव होते हैं और ये इन दोनों ध्रुवों से थोड़ी सी चपटी सी हुई है और बीच में से यहाँ थोड़ी उभरी हुई है। तो हम पृथ्वी को एकदम गोल नहीं बोल सकते, पृथ्वी का जो रूप होता है, जो उसका शेप होता है, वो अलग ही होता है। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि यह कैसी दिखती है? ग्लोब पृथ्वी का लघु रूप में एक वास्तविक प्रतिरूप है। तो आज हम ग्लोब के बारे में पढ़ेंगे। तो ये है ग्लोब, ठीक है, और ये जो है पृथ्वी का एकदम रियल मॉडल है, यानी कि पृथ्वी जैसी दिखती है उसी की तरह इस ग्लोब को बनाया गया है, ठीक है। ग्लोब जो है वो छोटा है, लघु का मतलब होता है छोटा, लघु रूप है पृथ्वी का, लेकिन इसमें वो सारी चीज़ें हैं जो पृथ्वी में होती हैं, ठीक है। और देखिए अब आइए शुरू करते हैं आज की worksheet. उससे पहले प्लीज़ हमारे चैनल Mindboostingclasses को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो हमने अभी तक ये पढ़ा, ये डेफिनेशन आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है कि ग्लोब पृथ्वी का लघु रूप में एक वास्तविक प्रतिरूप है, ठीक है। अब हम आगे की worksheet जो है वो कंटिन्यू करते हैं। अभी देखो यहाँ पर ग्लोब के पार्ट्स बता रखे हैं, भाग बता रखे हैं। देखो यहाँ ऊपर और नीचे की तरफ दो ध्रुव होते हैं। ये जो ऊपर वाला ध्रुव है वो उत्तर ध्रुव कहलाता है और ये जो नीचे वाला ध्रुव है उसे हम दक्षिण ध्रुव कहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये दक्षिण की दिशा है और ये उत्तर की दिशा है, ठीक है। अब देखिए एक होती है विषुवत वृत्त। तो यहाँ पर हम लोग समझते हैं ये आपका जो है ग्लोब मैं यहाँ पर बना लेती हूँ, मान लो ये ग्लोब है एक, ठीक है। अब इस ग्लोब में क्या है, यहाँ पर क्या होता है कि अभी मैंने आपको बताया ये वाला उत्तर ध्रुव, ये वाला दक्षिणी ध्रुव हो जाता है, दक्षिण ध्रुव और ये उत्तर ध्रुव। तो दो ध्रुव हम लोगों ने पढ़ लिए। अब इस ग्लोब के बीच में एक रेखा खींच दी गई है, ये एक रेखा होती है जिसको हम क्या नाम देते हैं, विषुवत रेखा या फिर विषुवत वृत्त। क्या नाम देते हैं, विषुवत वृत्त, ठीक है। हमेशा आप इस बीच की लाइन को क्या कहेंगे, विषुवत वृत्त। और देखिए ये जो बीच की लाइन है वो असली की धरती पर हमें नहीं मिलेगी, ये सिर्फ जो हमारा ग्लोब है उसी में आपको ये लाइन दिख रही है। ये एक काल्पनिक रेखा है जो, जो इंसान है उसने सिर्फ अपनी कल्पना से बनाई है, ये जो रियल की धरती है उस पर ये लाइन नहीं है, ठीक है, ये रेखा नहीं है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, विषुवत वृत्त बोलते हैं। बीच की जो लाइन है, बीच की जो रेखा है उसको हम विषुवत वृत्त बोलेंगे। और ये रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है। ये जो उत्तर वाला भाग है उसको हम उत्तरी गोलार्ध कहेंगे। ये देखिए ये जो उत्तर वाला भाग बटा ये उत्तरी गोलार्ध कहलाएगा और ये जो नीचे वाला भाग बटा, ये दक्षिणी गोलार्ध कहलाएगा, ठीक है? तो यानी ये जो है ये उत्तरी गोलार्ध है, ठीक है? उत्तरी गोलार्ध, और ये जो नीचे वाला भाग बटा ये दक्षिणी गोलार्ध है, ठीक है? तो आई होप आपको ये समझ आया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, worksheet को कंटिन्यू करते हैं। हम यहाँ पर पढ़ लेते हैं। पहले हमने भाग जान लिए सारे, उत्तर उत्तर ध्रुव, दक्षिण ध्रुव, एक बीच में रेखा होती है जिसको हम विषुवत वृत्त बोलते हैं। ये रेखा पृथ्वी को दो भागों में बांटती है। ऊपर वाला भाग है उत्तरी गोलार्ध, नीचे वाला भाग है दक्षिणी गोलार्ध। ये जो रेखा है ये काल्पनिक रेखा है जो कि सचमुच में नहीं है, सिर्फ आपको ग्लोब में दिखाई देगी, ठीक है। आप देखेंगे कि एक सुई ग्लोब में झुकी हुई अवस्था में स्थित है जिसे अक्ष कहा जाता है। अब यहाँ पर देखो जो ग्लोब होता है उसमें ये जो मैं जूम कर कर दिखाती हूँ, ग्लोब में ये जो आप देख रहे हैं ये डंडी सी, जिसकी जो सुई है वो यहाँ पर लगी हुई है ग्लोब के, ये जो है ये डंडी सी टाइप की जो है इसको हम अक्ष कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? अक्ष कहते हैं। और ये अक्ष भी रियल की पृथ्वी पे नहीं है, ये अक्ष ग्लोब में लगाया गया है ताकि ग्लोब गोल गोल घूम सके, ठीक है। उसके बाद ग्लोब पर दो बिंदु जिनसे होकर सुई गुजरती है उत्तर तथा दक्षिण ध्रुव हैं। ग्लोब को सुई के चारों ओर पृथ्वी की भांति पश्चिम से पूर्व की ओर घुमाया जा सकता है। तो, तो पृथ्वी कैसे घूमती है? देखो यहाँ पर लिखा हुआ है पश्चिम से पूर्व की ओर, ठीक है, पश्चिम से पूर्व की ओर धरती घूमती है और ग्लोब को भी हम पश्चिम से पूर्व की ओर घुमा सकते हैं। अब आगे देखते हैं, पृथ्वी पर वास्तव में कोई सुई नहीं होती। अभी जो सुई हमने अंश, अंश जो है, ये जो सुई लगी हुई है ये वास्तव में नहीं होती, ठीक है। और एक अन्य काल्पनिक रेखा भी ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटती है, इसे विषुवत वृत्त कहा जाता है। पृथ्वी के उत्तर में स्थित आधे भाग को उत्तरी गोलार्ध तथा दक्षिण वाले आधे भाग को दक्षिणी गोलार्ध कहा जाता है। तो ये मैंने आपको अभी बता दिया है। अब आगे चलते हैं। आगे क्या है देखो, विषुवत वृत्त शून्य अंश को दर्शाती है। तो ये जो विषुवत वृत्त यहाँ पर बीच में हमने विषुवत वृत्त पढ़ी थी, विषुवत रेखा जो होती है ये किसको दर्शाती है? जीरो अंश को, यानी जीरो डिग्री को दर्शाती है। विषुवत वृत्त सभी ध्रुवों तक स्थित सभी समांतर वृत्तों को अक्षांश रेखाएं कहा जाता है। तो देखो अब यहाँ पर क्या है ना कि पृथ्वी पर ना ऐसी इमेजनरी यानी काल्पनिक ऐसी लाइन भी बनी हुई है, कई सारी कई सारी इस तरीके से पूरी गोले गोले वाली ऐसी अजीब अजीब तरीके की लाइन बनाई गई है। अजीब नहीं है, मतलब ये समझने के लिए बनाई गई हैं जिससे जो स्टडी कर सकें, पढ़ सकें इस ग्लोब को अच्छी तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से ऐसे लाइन बनाई गई हैं, ये काल्पनिक है, ये ग्लोब पर ही है, आपको धरती पे नहीं मिलेंगी, यानी काल्पनिक रेखाएं हैं जो ह्यूमन द्वारा, इंसान द्वारा बनाई गई हैं।
अब ये जो रेखाएँ बनाई ही गई हैं, देखो विषुवत वृत्त बीच में है, विषुवत वृत्त से ऊपर हमारा उत्तर ध्रुव है, विषुवत वृत्त से नीचे हमारा कौन सा ध्रुव है? दक्षिण ध्रुव है। तो उत्तर ध्रुव में भी कई सारी रेखाएँ होती हैं, दक्षिण ध्रुव में भी रेखाएँ होती हैं। अब इन रेखाओं को बोलते क्या हैं? इन रेखाओं को हम अक्षांश बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अक्षांश। ठीक है, तो ये जो रेखाएँ हैं इन्हें अक्षांश बोलते हैं, इन्हें समांतर रेखाएँ भी बोल सकते हैं, लेकिन आप अक्षांश का प्रयोग कीजिए क्योंकि अक्षांश ही अधिकतर बोला जाता है। तो विषुवत वृत्त से ऊपर की तरफ कितने अक्षांश हैं? 90 अक्षांश है, 90 अक्षांश ऊपर की तरफ होते हैं उत्तर ध्रुव में और 90 अक्षांश दक्षिण ध्रुव में होते हैं। ठीक है, और अब देखो यहाँ पर ये जो है विषुवत वृत्त से ऊपर की तरफ, ये विषुवत वृत्त तो ज़ीरो डिग्री को दर्शाता है, उसके बाद इससे ऊपर एक जो रेखा होगी अक्षांश होगा वो एक डिग्री का होगा, यानी हर एक अक्षांश में एक एक डिग्री का फर्क है। ठीक है, इससे ऊपर वाला अक्षांश दो डिग्री का होगा, फिर तीन डिग्री, फिर चार, पाँच, छः, सात, आठ, इस तरीके से करते करते आप ऊपर बढ़ेंगे ना, यानी विषुवत वृत्त से ऊपर जाते जाएँगे तो इस तरीके से 90 डिग्री तक यानी 90 डिग्री तक जो है अक्षांश आपको मिलेंगे और ये 90 डिग्री उत्तर ध्रुव पे जाकर खत्म हो जाएगा, यानी जो आखिरी अक्षांश है वो उत्तर ध्रुव पे इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, और देखिए जो ऊपर की तरफ उत्तर ध्रुव में कितने अक्षांश हैं? 90 अक्षांश हैं, और नीचे की तरफ दक्षिण ध्रुव में भी 90 अक्षांश हैं। तो अब देखो ऊपर भी 90 हैं, नीचे भी 90 हैं, तो कितने हो जाएंगे ये? एक सौ, वन हंड्रेड एटी हो जाएंगे, है ना। तो कुल मिलाकर जो ये ग्लोब है उस पर 180 यानी 180 क्या है अक्षांश पाए जाते हैं। ठीक है, 90 ऊपर की तरफ, 90 नीचे की तरफ, यानी 180 कुल मिलाकर अक्षांश पूरी ग्लोब पर हैं। ठीक है, उसके बाद देखो विषुवत वृत्त से उत्तर की सभी समांतर रेखाओं को उत्तरी अक्षांश कहा जाता है तथा विषुवत वृत्त के दक्षिण स्थित सभी समांतर रेखाओं को दक्षिणी अक्षांश कहा जाता है। अब ये देखो ये उत्तर ध्रुव है, उत्तर ध्रुव की तरफ जितनी भी ये जो लाइंस खींची हुई हैं, बनी हुई हैं, इनको हम क्या कहेंगे? उत्तरी अक्षांश कहेंगे। और ये जो विषुवत वृत्त से नीचे की तरफ सारी दक्षिण में अक्षांश खींची हुई हैं, इनको हम दक्षिणी अक्षांश कहेंगे। ठीक है, तो देखो ये उत्तर अक्षांश है, ये दक्षिण अक्षांश है। उत्तर अक्षांश क्यों? क्योंकि उत्तर दिशा की तरफ है, उत्तर ध्रुव की तरफ है, इसलिए उत्तर अक्षांश है। और ये जो नीचे हैं ये दक्षिण की तरफ है, इसलिए दक्षिण अक्षांश है। ठीक है, तो अब आपको समझ आ गया होगा। ठीक है, अब आइए प्रश्नों की तरफ चलते हैं। उससे पहले मैं आपको हमारे चैनल पे होने वाले रोल प्ले कंपटीशन के बारे में जानकारी देना चाहती हूँ। इस कंपटीशन में बहुत मज़ा आने वाला है और इस कंपटीशन में हिस्सा लेने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक को ज़रूर देख लीजिएगा और कंपटीशन बिल्कुल फ्री है, हमारे चैनल पर होने जा रहा है, चल रहा है, तो आप जल्दी जल्दी इसमें हिस्सा लीजिए और इसकी जानकारी जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर जाइए और उसे देख लीजिए। ठीक है, और इसमें आपको सरप्राइज़ गिफ्ट और प्राइजेस भी दिए जा रहे हैं, तो जल्दी जल्दी इसमें हिस्सा लीजिए। अब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने हैं आपको। प्रश्न एक है, ग्लोब क्या है? इसका उत्तर हो जाएगा ग्लोब पृथ्वी का लघु रूप में एक वास्तविक प्रतिरूप है। प्रश्न दो है, विषुवत वृत्त को परिभाषित कीजिए। तो विषुवत वृत्त क्या होता है? जो धरती के एकदम बीचों बीच होता है। तो यह काल्पनिक रेखा जो ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटती है, इसे विषुवत विषुवत वृत्त कहा जाता है। तीसरा प्रश्न है, ग्लोब में कुल कितने अक्षांश हैं? इसका उत्तर हो जाएगा विषुवत वृत्त से दोनों ध्रुवों पर नब्बे अक्षांश हैं। इस प्रकार ग्लोब पर कुल 180 अक्षांश हैं। ठीक है, तो यहीं पर आपकी आज की वर्कशीट हो जाती है फिनिश। इन आंसर्स को आप अच्छी तरीके से अपनी कॉपी में लिखेंगे और वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.